महापुरुषों प्यार से कहिए dhan Nirankar Ji. शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी का नाम बीसवीं शताब्दी की उन गिनी चुनी विभूतियों में से एक है, जो आने वाली पीढ़ियों के लिए युगों युगों तक प्रेरणा का स्रोत बनी रहेंगी। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी के मुखारबिंद से निकले दिव्य वचन। रविवार 24 फरवरी उन्नीस सौ बावन, लोक महला तीन, वाहु वाहु ते जन सदा करहि, जिन कहु आपे देई बुझाई। वाहु वाहु करतिया मनु निर्मलु, होवे हउ में बिचहु जाई। वाहु वाहु गुरसिख जो नित करे, सो मन चिंदिया फल पाई। वाहु वाहु करे से जन सोहड़े, हरि तिन कै संग मिलाई। वाहु वाहु हृदय उचरा, मुखहु भी वाहु वाहु करेउ। नानक वाहु वाहु जो करहि, हउ तन मनु तिन कहु देव। आदि ग्रंथ 515। सात संगत जी, धन निरंकार। वाह शब्द संत जनों के मुख से तभी निकलता है जब गुरुमुख इस अकाल पुरुष को गुरु की कृपा द्वारा जान लेता है तथा फिर इस परमानंद के स्पर्श से आत्मा पर मस्ती छा जाती है और इसके मुख से स्वयं ही वाह वाह निकलता है। दुनिया ना सालहि जो मरी बंस सी, लोका ना सालहि जो मरी खाक थी। वाहु मेरे साहिबा वाहु, गुरुमुख सदा सालाहिए सचा बेपरवाहु। यहाँ भी बाबा जी कह रहे हैं कि वही लोग वाह वाह करते हैं जिन पर सदगुरु कृपा करता है, क्योंकि यह शक्ति गुरु में ही है। सतगुरु बिच आप रख उन करि प्रगट आख सुनाइया। गुरु स्वयं इस वाह वाह के योग्य निरंकार की प्रशंसा करता है और दूसरों को भी यही प्रेरणा करता है। ज्यों ज्यों निरंकार की स्तुति की जाती है, त्यों त्यों गुरसिख के हृदय से अहंकार रोग निकल जाता है। वाह वाह का अर्थ ही निराकार प्रभु की प्रशंसा करना है। जो प्रशंसा करते हैं उनके कार्य सच्चा पातशाह पूरे करता है, क्योंकि उनके कर्म सुंदर हैं। बाबा जी कहते हैं कि गुरु ज्ञान की कृपा करके जीवात्मा को ऐसे सुंदर हृदय वाले संत जनों से मिला देता है। गुरुमुख इस नाम रूपी अमृत को पीकर रात दिन प्रभु दातार की प्रशंसा करता है। आजकल भिन्न भिन्न धर्म के लोगों ने अपने अमृत भी अलग किस्म के बना रखे हैं। हालांकि महापुरुषों ने साफ लिखा है, इसमें रत्ती भर भी संशय नहीं। अमृत संग बसतु है तेरे, बिखिया शिव उरझाइयो। और जिह घर महि तुध रहना बसना, सो घर चीत न आइयो। और पी अमृत आघानिया, गुरु अमर कराइया। यदि अमृत कोई वस्तु है तो निरंकार ही है, जिसके तुल्य कोई दूसरी वस्तु नहीं।
फरीदा सकर खंड निवात, गुड़ माखियो माझा दूध, सभे वस्तु मिठाइयाँ रब ना पूजन तुध। संसार में जितने भी धर्म के लोग अमृत बनाते हैं, वे सब इन ऊपरी वस्तुओं से बनाते हैं, क्योंकि उनकी समझ में ये वस्तुएँ सबसे उत्तम हैं। परंतु गुरबाणी कहती है कि चाहे यह सब वस्तुएँ बहुत मीठी हैं, परंतु ईश्वर के तुल्य कोई वस्तु नहीं। भाव यह सब वस्तुएँ ईश्वर से निम्न हैं, इसलिए सबसे उत्तम निरंकार ही है, जिसको अमृत कहा गया है। सुर नर मुनि जन अमृत खोज दे, सु अमृत गुरु ते पाइया पाइया अमृत गुरु कृपा कीनी, सचा मन बसाइया, जी जंत सभी तुध उपाय, इक बेख परसण आइया, लघु लोभ अहंकार चूका, सतगुर भला भाइया, कह नानक जिसनो आप तुठा, तिन अमृत गुरु ते पाइया, अथवा वाहु वाहु साहब सच है, अमृत जाका नाउ। यह महापुरुषों की आवाज़ जो साधारण पंजाबी बोली में है, हमें स्पष्ट बता रही है कि अमृत एक निरंकार है। जो इसको जानकर भी किसी बनावटी अमृत की ओर भागता है तो यह उसकी इच्छा। ये हमारे बनाए हुए सभी अमृत नासमान हैं। एक निराकार रूपी अमृत नष्ट नहीं होता। आदि सच, जुगाद सच, है भी सच, नानक होसी भी सच। आज सिख भाई कहते हैं कि अमृत गुरु गोविंद सिंह जी ने तैयार किया और सिखों को पिलाया। इसका यह मतलब हुआ कि पहले नौ पातशाहियों के समय में गुरसिख अमृत से वंचित रहे। उपयुक्त सारे प्रमाण नौ गुरु साहिबों के हैं, जिन्होंने अमृत निरंकार अकाल पुरुष को प्रमाणित किया है। यह तो गुरु गोविंद सिंह जी ने हमें एक साथ बैठकर खाना पीना सिखाया। वास्तव में जो वस्तु उन्होंने दी, वह निराकार प्रभु का ज्ञान था। परंतु खेद है कि आज हमारे भाइयों ने गलत मर्यादा को संभाल लिया और वास्तविकता को भुला दिया है। साध संगत जी, आज आप देख सकते हैं कि चारों वर्णों के लोग इस संगत में उपस्थिति हैं और कभी किसी से नहीं पूछा जाता कि तेरा धर्म क्या है, तेरा खाना पीना क्या है। यह आध्यात्मिक शिक्षा आरंभ से ऐसी ही चली आ रही है। लोग भ्रम में इसलिए पड़ जाते हैं कि वे प्रत्येक बात को शारीरिक दृष्टि से सोचते और समझते हैं। यह बात उनके ध्यान में नहीं आती कि ब्रह्म विद्या इस शरीर से परे है या ऊपर है, इसका संसार सूक्ष्म है। आज संसार दुखों को रोता है और इसका निवारण सुखों में ढूंढता है, परंतु लिखा है, दुख दारू सुख रोग भैया, जा सुख ताम न होए। गुरुमुखों, यह शत प्रतिशत ठीक कहा है कि सुख केवल प्रभु की शरण में है। महापुरुषों की वाणी यही बात कहती है और मैं भी अपने जीवन के अनुभव से यही बात कहता हूँ कि सारे सुखों का खजाना एक निराकार है। आज का यह आवाज़ संत निरंकारी मंडल द्वारा मैं संसार को दे रहा हूँ। इस सत्य की आवाज़ से संसार का विश्वास उठ गया है। आज मैं दावे से कहता हूँ कि यह पूर्ण सत्य और पवित्र आवाज़ है। लोग गलत मार्ग पर चलते हैं और इसीलिए वे नमस्कार करते हुए भी विश्वास नहीं करते।
सात संगत जी, धन निरंकार। रविवार तीस मार्च उन्नीस सौ बावन, गौड़ी गुआरेरी महला पाँच। हम धनवंत भागट सच नाही, हरि गुण गावहि सहज सुभाई। पीयू दादे का खोल ढिठा खजाना, ता मेरे मन भैया निधाना। रतन लाल जाका कछु ना मोलु, भरे भंडार अखूट अतोल। खावहि खर्चहि रल मिल भाई, तोटि न आवु बध तो जाई। कहु नानक जिसु मस्तक लेख लिखाई, सु एतु खजाने लैया रलाई। आदि ग्रंथ एक सौ छियासी। साध संगत जी, धन निरंकार। दुनिया में कई प्रकार के धन हैं और समयानुसार लोग इन्हें प्राप्त करके प्रसन्न होते हैं, पर परिवर्तनशील सभी हैं। आज है कल नहीं रहेंगे। भाव यह है कि कोई धन स्थिर नहीं है। यहाँ पर इन महापुरुषों ने इस एक रस धन का वर्णन किया है। हम धनवत भागठ सच नहीं। आजकल संसार के लोग कहते हैं कि जो प्रभु को पा लेते हैं वे बोलते नहीं, वे चुप हो जाते हैं। उपयुक्त शब्द की ओर ध्यान दो कि महापुरुष किस विश्वास से कह रहे हैं। हमें इतिहास बताता है कि जिस महापुरुष के पास यह धन आया उसने उसे खूब बांटा, यह नहीं कि वह चुप बैठ गया हो। भगति भंडार गुरु नानक कौ सौंपे, फिर लेखा मूल न लैया। महापुरुष इस धन को बिना किसी जाति पाति के भेदभाव से बांटता है। चहु वर्णा कौ दे उपदेशु, नानक उस पंडित कौ सदा आदेशु। आम मतों के पीरों ने खास नियम बनाए हुए हैं, जो उनकी शर्त मानते हैं उन्हीं को वे अपने मत में आने की आज्ञा देते हैं। परंतु गुरुमत में यह बात नहीं। वह ब्रह्मज्ञानी ही नहीं जो शिष्य के दोषों पर दृष्टिपात करता है। पूरा सतगुरु तो प्रभु का ज्ञान देकर निर्दोष बना देता है। यहाँ भी महापुरुषों से किसी ने पूछा है तो उत्तर में बता रहे हैं कि हम धनवान हैं, हमारे पास हरि नाम रूपी धन है, जो चाहे हमारे से ले सकता है। महापुरुष की यह अवस्था होती है जो आठों पहर एक रंग में मस्त रहता है। रैण दिनसु रहे एक रंगा, प्रभ कौ जाने सद ही संगा। ठाकुर नाम कियो उन बर्तन, तिरुपति अघाउन हरि के दर्शन। हरि संग राते मन तन हरे, गुरु पूरे की सरनी परे। यह अवस्था गुरुमुख की सहज ही हो जाती है, किसी परिश्रम की आवश्यकता नहीं होती। इसीलिए आज संसार मेरे पर उंगली उठाकर कहता है कि इसने लोगों से कर्म धर्म छुड़वा दिए हैं। इसके शिष्य कहते हैं कि हम मुक्त हो गए हैं। ज्ञानवान महापुरुष आठों पहर भक्ति कर रहा है। सास सास सिमरहु गोविंद, मन अंतर की उतरे चिंद। जब जिज्ञासु निराकार प्रभु को अंग संग देख लेता है तो इसका ध्यान ही आठों पहाड़ इस प्रभु में लीन होने लगता है।
हमें निराकार प्रभु की ओर से अनगिनत दातें मिल रही हैं, जिनका कोई अंत नहीं। जैसे हम कहते हैं कि आज पचास माला फेरी, इतने पाठ किए, मैं उस तीर्थ पर स्नान करने के लिए गया। यदि इसी प्रकार प्रभु भी हमारे साथ गणना शुरू कर दे तो हमारा क्या हाल हो। लेखे गणत न छूटिए, खिन खिन भूलनहार। जो मनुष्य हर कदम पर भूलता है, उसकी क्या शक्ति है कि प्रभु दातार के साथ हिसाब करे। यह सतगुरु निराकार की कृपा दृष्टि है जो अतुल्य खजाने बांट रहा है। पियु दादे का खोल ढिठा खजाना, ता मेरे मन भैया निधाना, खावहि खर्च रल मिल भाई, तोटी नया वे बद तो जाई। यह एक सदगुरु का ही खजाना है जिसको सारा संसार लूटना आरंभ कर दे, तब भी समाप्त नहीं होता, बढ़ता ही जाता है। गुरुमुखों मैं आपको बताऊं, जैसे यह खजाना प्रभु निराकार ने कृपा करके हमें दिया है, वैसे ही आपने इसे संभालना है। जैसे भाई हरि सिंह जी ने हमें बताया है, इसे समझने का प्रयास करो और ऐसे लोगों का संग मत करो जो मार्ग से भ्रष्ट कर कुमार्ग पर डालते हैं। गुरमत ऐसी बातें नहीं बताती। यदि हो सके तो महापुरुषों की प्रशंसा करो ताकि यह प्रचार संसार में फैले और लोग सुखी हो जाएं। निंदा, ईर्ष्या आदि बुरे भाव मनुष्य को नष्ट कर देते हैं। जो महापुरुषों को ऐसी बातें बताता है उसका दर्जा साकत के बराबर है। मैं बारंबार कहता हूँ कि ऐसे लोगों का संग मत करो, चाहे उसने ज्ञान लिया हो या ना लिया हो। इसी प्रकार एक प्रार्थना और है कि मैंने आपको ब्रह्म ज्ञान दिया है। यह वह धन है जिसकी प्रशंसा उपयुक्त शब्द में श्री पंचम पातशाह ने की है। आपने इस धन को पाकर संतुष्ट होना है। मुझे पता चला है कि कई लोग खाने पीने के चक्कर में पड़े रहते हैं। खाने पीने की ओर ध्यान देना लालची लोगों का काम है। ब्रह्मज्ञानी को इन बातों से क्या, इनका ध्यान इन बातों से बहुत ऊंचा होता है। यदि किसी के मन में यह लालसा आती है तो वह इसे निकालने का प्रयास करे। मैंने संसार में खालिस जवाहरात और लाल निकाल कर पेश करने हैं, जिनके पद चिन्हों पर संसार ने चलना है। मेरी प्रार्थना को भली भांति समझ लो। मेरी संगत में कोई भी कमजोर आचरण वाला व्यक्ति नहीं रह सकेगा। गुरुमुखों, इस पारस के मूल्य को समझो और इस कलयुग में सतयुग का आदर्श बनकर दिखाओ। गुरबाणी आपकी प्रशंसा कर रही है। जो प्रभु को नहीं जानते उन्हें तो पशु का दर्जा दिया गया है। पशु पलेटे मानस चाम। सत संगत जी, द निरंकार। सितंबर उन्नीस सौ बावन। सत संगत जी, द निरंकार। आप भाग्यशाली हैं जिन्होंने इस भयानक कलयुग में अपने जीवन को सफल बना लिया। शायद आप पूछें कि कैसे। आप प्रतिदिन गुरबाणी में पढ़ते हैं, भई परापत मानुख देहुरिया, गोविंद मिलन की ई तेरी बरिया।
मनुष्य जन्म में प्रभु ने हमें यह सुअवसर दिया है कि हम प्रभु को पहचानें। या तो सभी कहते हैं कि ईश्वर सर्वव्यापक है। यदि ईश्वर सर्वव्यापक है तो नज़र क्यों नहीं आता? यह कोई मामूली बात नहीं जो हमारे भाग में आई है। मैं देखता हूँ कि मेरा विरोध व निंदा की जाती है और मेरे प्रचार के विरुद्ध पूर्ण प्रयास किया जा रहा है। जैसे पिछले समागम में हमारे संगत के सामने बिना किसी कारण एक आडंबर रचा गया। कुछ लोग भोली भाली जनता को मेरे और मंडल के विषय में गलतफहमी पैदा करने का प्रयास कर रहे हैं। कहते हैं कि मैं गुरु बनता हूँ। मुझे समझ नहीं आती कि मैं कब गुरु बनता हूँ। कभी कोई किसी के कहने से भी किसी को गुरु माना जाता है। आज विज्ञान का युग है, सभी लोग बड़े समझदार हैं, बिना समझे कभी भी कोई किसी पर विश्वास नहीं करता। मैंने संगत में भी कई बार कहा है कि मैं कोई गद्दी नसीन खानदानी गुरु नहीं। भाइयों, मैं आप ही की भांति शहर कर्मकांडों को मानने वाला सिख था। बाकायदा पाँच रखता रखता था। गुरुद्वारे व संतों की सेवा करनी, अकाली लहर में ढाई तीन साल जेल में भी काटे, चोटी के सिखों में से था। अमृत छकाना आज मैं सभी करता था। पूर्ण ब्रह्मज्ञानी मिल गया और मेरे कपाट खुल गए। हऊ में मारी बजर कपाट खुलाइया, नाम अमोलक गुर प्रसादी पाइया। मुझे ब्रह्म ज्ञान हुआ, यह अमृत केवल मैंने ही नहीं पिया, अपने परिवार को व अपने मित्रों को भी नाम रूपी अमृत गुरु से दिलाया। इसकी परख केवल मैंने ही नहीं की, मेरे साथियों ने भी की है। गुरुवाणी प्रतिदिन कहती है, गुरु सरणी न आइए, ब्रह्म न पाइए, भरम भुलाइए, जन्म मरि आइए, अथवा मनमुख भगत करहि बिन सतगुर, बिन सतगुर भगत न होई राम, हऊ में माइया रोग बियापे, मरि जन महि दुख होई राम। इस प्रकार के शब्द चाहे पढ़े जाते हैं, परंतु बिना गुरु द्वारा समझ प्राप्त किए समझ आती नहीं। मेरी प्रशंसा या संत जन जो कर रहे हैं या किसी लालच बस नहीं कर रहे। मेरे पर यह दोष लगाया जाता है कि मैं रुपए देकर प्रशंसा करवाता हूँ। आश्चर्यपूर्ण बात है कि मुझे ऐसी प्रशंसा करवाने से क्या लाभ। मैं इससे पहले भी कई बार कह चुका हूँ और फिर कहता हूँ कि ना मैं गुरु हूँ और ना गुरु नानक, ना ही मुझे रब बनने का कोई शौक़ है। यही बात मंसूरी में लोग लिख कर लाए और मैंने दस्तखत हस्ताक्षर कर दिए। यदि इस निंदा करने वालों के हृदय साफ होते तो बात समाप्त थी, परंतु यह वातावरण को विषैला बनाते हैं। मैं किसी को नहीं कहता कि मुझे गुरु मानो और न कभी किसी के कहने से किसी को कोई गुरु मानता है। यह वही प्रेमी आदर देते हैं जिन्हें नाम रूपी धन मिला है। मेरे गुरु ने मुझे यह नाम रूपी धन दिया जो मैं बांट रहा हूँ, और जिसको इसकी आवश्यकता है वह इसे पा सकता है, जिसे नहीं आवश्यकता वह तो वैसे ही नज़दीक नहीं आता।
सत्संगियों, यह निंदा कोई नई बात नहीं। हमेशा जब भी सत्य ने सिर उठाया, तभी झूठ तिलमिला उठा। इतिहास पर दृष्टि डालें तो पता चलेगा जब भी कोई महापुरुष आया, उसकी इसी प्रकार मुखालफत विरोध हुई। मुझे इन पर कोई अफसोस नहीं, क्योंकि जब तक अज्ञानता है, तब तक यह कर्म होंगे। वैसे सैकड़ों हज़ारों व्यक्ति जो कल विरोधी थे, वे आज संसार का मार्गदर्शन कर रहे हैं। सात संगत जी, द निरंकार। फरवरी उन्नीस सौ तिरपन। सात संगत जी, द निरंकार। अपने सेवक की आपे राखे, आपे नाम जपावे। अपने सेवक की यह निराकार प्रभु हर हालत में रक्षा करता है। जिज्ञासु का केवल एक ही कर्तव्य है कि वह सेवक बनकर रहे। अपनी चतुराई और दुर्बुद्धि को छोड़कर अपने आप को सदगुरु के अर्पण कर दे और इस दर पर मृत प्राणी की तरह अपना आप मिटा कर रहे। निराकार प्रभु ऐसे जिज्ञासु के सभी कार्य स्वयं कर देता है। आम जनता को इस बात की समझ नहीं आती कि यह प्रभु अपना नाम कैसे जपा लेता है। पढ़ते तो सभी हैं। सतगुर बिच आप रखिवोन करि प्रगट आख सुनाइया। परंतु ये बातें केवल पढ़ने के लिए ही हैं, वरना इस शब्द में आपे नाम जपावे वाली बात क्यों लिखी जाती? जो भी महापुरुष संसार में इस ज्ञान को बांटता है, उसमें और इस निरंकार में कोई अंतर नहीं होता। फिर वह भक्तों के काम कैसे पूर्ण करता है, यही यहाँ सिद्ध किया गया है। जहाँ पर देश काल भी अपना प्रभाव नहीं डाल सकता, वहाँ निराकार प्रभु किसी घट में बैठकर भक्त का काम करता है। कभी यह प्रभु भक्त के हल चलाता है, कभी यह निराकार मालिश या मुट्ठी चापी करता है। अपने प्रेमी को फिर यह प्रीतम दूर नहीं दिखाई देता। हर क्षण हर पल अंग संग अनुभव होता है। निराकार सच्चे पातशाह के दर पर मुर्दा बनने वाले सेवक की अवस्था ऐसी हो जाती है कि यह भक्त निस्वार्थ होकर परोपकार के लिए जो भी हृदय में ध्यान करता है, वह ध्यान हर हाल में पूरा हो जाता है। श्री पंचम पातशाह गुरु अर्जुन देव जी फरमाते हैं कि ऐसे सेवक से जो सतगुरु को अच्छा लगे, मैं उस पे अपने आप को न्यौछावर कर दूं। पर साध संगत जी जो सतगुरु से विमुख हो जाए तो उसका ना इस संसार में और ना शरीरांत के बाद कोई ठिकाना होता है। ऐसे निंदक सदैव रहे हैं। इनकी विरोधी भावनाएं हर युग के महापुरुष के विरुद्ध चलती रही है। यह कोई नई बात नहीं। आप संत जनों को इनसे चेतन रहने की आवश्यकता है। ज्ञानियों के भेष में कुछ ऐसे निंदक भी यहाँ संगत में आए हैं जिनको सदगुरु व निराकार की सभा अच्छी नहीं लगती। वे अपने पापों को छिपाने के लिए ज्ञान को सहारा बनाना चाहते हैं। ऊपर ऊपर से प्रेम और नम्रता प्रदर्शित करते हैं। भोले भाले लोगों पर अपना प्रभाव डालने के लिए लंबी लंबी विचारें और भाषण आदि भी करते हैं, परंतु उनके हृदय में मैल ही होती है। संसार को तो वे धोखा देते ही हैं, परंतु निराकार प्रभु व सदगुरु को भी बुलावे में डालने का प्रयास करते हैं। महापुरुषों, संतजनों, आपको जो दात मिली है यह बड़ी उत्तम और महान वस्तु है। मुझे आपसे महान संत संसार में और कोई दिखाई नहीं देता। संत निरंकारी मंडल किसी इंसान का बनाया हुआ नहीं, यह अकाल पुरुष निराकार का बनाया हुआ है।
वह समय दूर नहीं जब इस मंडल ने संसार के कोने कोने में फैलना है। कुछ निंदा करने वाले लोग इसको बदलने या हानि पहुंचाने के विषय में सोचते हैं, पर यह उनका भ्रम है। सिवाय निरंकार के इसे कोई नहीं मिटा सकता। मैं स्वयं भी यदि कुछ परिवर्तन चाहूँ तो नहीं कर सकता। इसीलिए जिन्होंने अपने आप को इस मार्ग पर न्यौछावर कर दिया है, सतगुरु उनके पवित्र चरणों पर बारंबार बलिहार जाता है, क्योंकि वास्तविकता यही है कि जब यह अवस्था आती है तो कोई भिन्न भेद, भेदभाव नहीं रहता। निराकार सतगुरु और उसके भक्तों में कोई अंतर नहीं रह जाता। सत संगत जी, dhan Nirankar Ji. रविवार पाँच सितंबर उन्नीस सौ चौवन, राग बिलावल माला पाँच, दुबके घरू। आप ही मेल लय, जब ते शरण तुम्हारी आए तब ते दोख गए। तज अभिमान अरु चिंत बिरानी, साधह शरण पये, जपि जपि नाम तुम्हारो प्रीतम तंते रोग खये। महामुग्ध अजान अज्ञानी, राखे धारी दये, कहु नानक गुरु पूरा भेटियो, आवन जान रहे। आदि ग्रंथ आठ सौ उनतीस। सतसंगत जी, धन निरंकार। आवाज़ आई है कि हे निराकार सदगुरु, आपने अपने आप ही अपनी कृपा करके हमें अपने साथ मिला लिया है। हम जिज्ञासु कोई शक्ति नहीं रखते। हमने कर्म, धर्म, तीर्थ यात्रा और पूजा पाठ से आपको प्रसन्न नहीं किया। आपने कृपा करके हमें अपने चरणों से लगा लिया है। हे निरंकार, आपकी प्राप्ति गुरु के बिना नहीं हो सकती। यह आपके दर का अटल कानून है कि जो शरण यावे तिस कंठ लावे, यह बिरद सुवामी सदा। जब से मैं आपकी शरण आया हूँ, तभी से मेरे सभी दुख दूर हो गए हैं। सबसे बड़ा होने का रोग था जो एक क्षण में दूर हो गया। हे दाता, मेरी सभी चिंताएं और अभिमान उसी समय नष्ट हो गए जिस समय से मैंने आपकी साध संगत का सहारा लिया है। हे सदगुरु, जो निराकार आपने दिखाया है, इसको जानकर मैं इससे बातें भी करता हूँ और मुझे विश्वास हो गया है कि मैं संसार सागर से आपकी कृपा द्वारा पार हो गया हूँ। साध संगत जी, सभी ग्रंथ, वेद, कुरान आदि यही बताते हैं कि समय का स्वामी अर्थात सदगुरु वही होता है जिसको प्रभु प्रभुता देकर संसार में भेजता है और वही अपने मुखारबिंद से कृपा भरी आवाज़ से कहता है, जा सिक्खा निहाल। उस समय उस जिज्ञासु के जीवन में कोई ऐसी बात नहीं रहती और वह कह उठता है कि हे सच्चे पातशाह, मेरे जैसे अनजान और महामूर्ख अज्ञानी पर आपने किस प्रकार कृपा कर दी। साध संगत जी, मैं भी इसी प्रकार मूर्ख अज्ञानी तथा अनजान था। मैं एक साधारण व्यक्ति था। मुझ जैसे साधारण व्यक्ति पर पूर्ण सदगुरु ब्रह्मज्ञानी ने कृपा दृष्टि करके नदरी नदर निहाल कर दिया। मैं समझता हूँ कि श्री गुरु अर्जुन देव जी अंतर्यामी थे। अपनी बाड़ी में मेरा ही चित्र खींचा है कि महामुगध अजान अज्ञानी राखे धार दे। इसलिए आवश्यकता है पूर्ण सदगुरु की, जिसके चरण स्पर्श से आवागमन का चक्र समाप्त हो जाता है। पूरे गुरु का यही चिन्ह है, पूरे गुरु का सुन उपदेश, पार ब्रह्म निकट कर पेख। पूरे गुरु से उपदेश लेकर फिर सुमिरन की आवश्यकता है। इसीलिए कहा है, सांस सांस सिमरहु गोविंद, मन अंतर की उतरे चिंद। जिस सदगुरु ने हमारे मन की चिंता को दूर कर दिया, उसकी आज्ञा का पालन करना हमारा परम कर्तव्य है, क्योंकि सदगुरु की आज्ञा माननी चाहिए। जैसे लिखा है कि सतगुरु की बाणी सत सत कर जाणहु गुरु सिखाऊ, हरि करता आप मुहु कढ़ाए। एक और स्थान पर वाणी में कहा गया है, सा सेवा कीति सफल है, जित सतगुर का मनु मने। प्यारी साध संगत जी, मेरी प्रार्थना है कि आप भी सतगुरु की अथवा साध संगत की सेवा तन मन धन से एवं सच्चे दिल से और प्रसन्नता पूर्वक करो। यदि धन चोरी हो गया, आग से जल गया या व्यापार में घाटा पड़ गया या किसी बीमारी में लग गया, उससे क्या लाभ? आप साध संगत की सेवा में धन खर्च करो, जिससे आपकी दिन दूनी रात चौगुनी प्रगति हो। सच बोलने की जांच विधि पहले भी आपको बताई और फिर दोहराता हूँ कि पहले सदगुरु से सच बोलना सीखो, क्योंकि सदगुरु क्षमाशील है और किसी का भेद रहस्य नहीं खोलता। फिर सारे गुरु सिखों के आगे सच बोलो, क्योंकि अपने भाई की भलाई देखकर वे प्रसन्न होंगे और किसी का बुरा नहीं चाहेंगे। जब सदगुरु और गुरु सिखों के आगे सच बोलने का स्वभाव बन जाए तो फिर सारे संसार के आगे सच बोलो, ताकि मशहूर हो जाए कि निरंकारी के भी झूठ नहीं बोलते। किसी गुरसिख से छल कपट ना करो, फिर सदैव चढ़ती कला में जाओगे। इसी प्रकार संसार के साथ भी धोखाधड़ी की पहल ना करो, फिर ये आपका कोई बाल बांका नहीं कर सकता। अब मैं आपको सेवा की जांच विधि बताता हूँ। आप हर गुरसिख भाई बहन बच्चे बूढ़े को मिल मिलाकर कुछ खिला पिलाकर प्रसन्न करो। यह सातवां संत समागम आपकी परीक्षा है। बाहर से आए हुए महापुरुषों पर अपना अपनत्व न्यौछावर करना है। उनको गाड़ी से उतार कर लाना, प्यार से संगत स्थान पर पहुंचाना और हर प्रकार की सेवा करके उनको इतना प्रसन्न करना है कि दिल्ली से वापस जाकर दिल्ली के महापुरुषों को भूल ना सकें। भले ही पिछले छह समागमों में आपने जी भर कर सेवा की है, फिर भी कुछ कमियां रह गई थीं। अब निराकार की कृपा से सभी कमियां पूरी हो गई हैं। जैसे पहले स्थान की कमी थी, अब हमारे पास बहुत बड़ी कोठी और विशाल पंडाल है। अब तो केवल आपकी प्रेम भावना की आवश्यकता है, ताकि हर ओर आपकी सेवा और प्रेम की धाक बैठ जाए। कई लोग कहते हैं कि संसारी समागमों में भी बहुत सेवा होती है और प्रेम भाव दिखाया जाता है, परंतु यदि ध्यान से देखा जाए तो वहाँ पर दिखावे का प्रेम और सेवा होती है। वास्तव में घड़ेबाजी, पार्टीबाजी और स्वार्थ की बू होती है।
असली सेवा तो वह है जहाँ पर जाति पाति का भेदभाव नज़र न आए। सभी एक पिता की संतान के समान एक दूसरे को प्रेम भाव से देखें, गले मिल मिलाकर प्रसन्न हो, चरण छू छू कर मन संतुष्ट हो। आप देखेंगे कि संत समागम में किसी भी मनुष्य को किसी प्रकार का बंधन नहीं है। इस सत्संग में खुराक, पहरावा, जाति, भेद आदि नहीं देखा जाता, केवल मानवता देखी जाती है। प्रेमियों, आपका आवागमन का चक्र तो कट गया, क्योंकि गीता और गुरु ग्रंथ में लिखा है कि जिस समय किसी पूर्ण महापुरुष के चरणों में नमस्कार की जाए, तब तत्काल जन्म मरण कट जाता है, क्योंकि पारस को छूकर लोहा सोना हो जाता है। पर जब तक संसार में अथवा इस शरीर में रहना है, तब तक सुखपूर्वक रहने के लिए सेवा अति आवश्यक है। सात संगत जी, द निरंकार। उनतीस मई उन्नीस सौ पचपन। माई मैं धनु पाइयो हरि नाम, मनु मेरो धावन ते छूटियो, कर बैठो विश्राम। माइया ममता तन ते भागी, उपजियो निर्मल ज्ञान, लोभ मोह यह परस नशा के, गही भगत भगवान। जन्म जन्म का संसार चूका, रतन नाम जब पाइया, तृष्णा सकल विनाशी मनते, निज सुख माहि समाइया। जा कहु होत दयालु कृपा निधि सो गोविंद गुण गावे, कहु नानक यह विधि की संपे को गुरुमुख पावे। आदि ग्रंथ ग्यारह सौ छियासी। सात संगत जी, दया निरंकार। महापुरुष कहते हैं कि जिसने हरि नाम रूपी धन ग्रहण कर लिया है, वही इसको बांटने का अधिकारी है। उसकी अपनी भटकना खत्म हो जाती है और वह दूसरों की भटकना को दूर करने में दिन रात लगा रहता है। आज भाई साहब भाग सिंह जी के विषय में कहा जा सकता है कि उन्होंने अपनी भटकना को समाप्त कर लिया और अनेकों रूहों को नाम रूपी धन प्रदान किया है और उनका प्रेम अंतिम श्वास तक निभ गया है। उन्होंने अंत समय में पुत्र या संबंधियों को याद नहीं किया। कुछ क्षणों में ही इस शरीर को छोड़कर सदैव के लिए निरंकार में विलीन हो गए। बुजुर्गों ने कहा कि जब गुरसिख भगवान की शरण में आ जाता है तो लोभ मोह आदि उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। उसकी मानसिक भटकना बिल्कुल खत्म हो जाती है। इस शब्द में भी महापुरुष इसी प्रकार कह रहे हैं कि इस नाम रूपी रत्न के मिलने पर अज्ञानता और भ्रम नहीं रहे और अब मैं इन पापों और पुण्यों से निर्लेप हूँ। जैसे पाप पुण्य तह भई कहावत, को नरक को सुरंग बिछावत। एक समय की बात है कि बाबा बूटा सिंह जी के साथ हम चार आदमी ढुढ़ियाल पहुँचे। प्रभु की लीला थी कि इस शहर के बहुत से लोग जुनूनी थे, जिन्होंने हम पर गालियों की बौछार की। उसे सुनकर हम सब हैरान थे, पर जो बात मैं बताता हूँ वह यह है कि महापुरुषों पर इन गालियों और बेइज्जती का कोई प्रभाव नहीं हुआ। बाबा जी ने इतना भी नहीं कहा कि ये गाली दे रहे हैं। महापुरुष बिल्कुल अपने आनंद में थे और निर्लेप थे। आज ये सभी बातें भाई भाग सिंह जी पे घट रही है। आप हर समय चुप रहते थे और निराकार प्रभु के रंग में मस्त रहते थे। जो निराकार प्रभु अंतर्यामी करता है, उसी में हमारी भलाई है। भाई साहब ने एक बार कहा कि अब मेरा काम करने का मन नहीं करता। तो निराकार प्रभु ने यह वचन निकलवा दिया कि बच्चे को दसवीं पास करने दो, फिर आप काम छोड़ देना। इसी प्रकार ही हुआ और भाई भाग सिंह जी अपने लड़के के काम संभालने के बाद अंतिम आठ साल लगातार मेरे साथ रहे। अब कुछ महीने पहले लड़के के कारोबार में माया की हानि होने के कारण उसकी सहायता की, क्योंकि गुरबख्श सिंह उनका इकलौता बेटा था। मन में काम का ध्यान आते ही वे पटियाला गए, परंतु निराकार प्रभु अपने भक्तों को माया के चक्कर में नहीं पड़ने देता, इसीलिए वापस बुला लिए गए। पुरातन इतिहास में भी लिखा है कि एक बार गुरु गोविंद सिंह जी ने किला खाली करते समय बहुत सी मोहरें और धनराशि सतलुज नदी में फेंकने का आदेश दे दिया। सिखों ने जब ये आश्चर्यजनक घटना देखी तो उन्होंने कहा कि सच्चे पातशाह, आप माया को क्यों फेंकते हैं? गरीब सिखों को क्यों नहीं दे देते? सतगुरु जी ने वह काम बंद ना किया। तब माता जी के आगे शिकायत की गई। जब माता जी ने गुरु गोबिंद सिंह जी से पूछा तो उन्होंने उत्तर दिया, माता जी आप मुझे विष देने के लिए तैयार होंगी? माता जी ने कहा, बेटा कभी माँ अपने बच्चे को विष दे सकती है? गुरु साहब अपने वास्तविक प्रश्न पर आए और कहा, माता जी जैसे आप मुझे विष नहीं दे सकती, वैसे मैं भी अपने बच्चों को विष नहीं दे सकता। यह माया नहीं विष है। बच्चा आग को सुंदर देखकर उसमें हाथ डालता है, परंतु माँ उसे मारती है और अग्नि के नज़दीक नहीं जाने देती, क्योंकि उसके बच्चे को अग्नि जला देगी। इसी प्रकार यह माया रूपी विष मैं अपने गुरु सिखों को कभी नहीं खाने दूँगा। गुरु चुपचाप देखता रहता है कि यह माया मेरे सिखों को मोह में न डाल दे। मुझे याद है कि भाई भाग सिंह जी को लोगों ने कई बार कहा कि हमारे गुरु तो आप हैं, हमने ज्ञान आपसे लिया था, परंतु इस महान हस्ती ने उत्तर दिया कि ज्ञान का सूर्य वहाँ है और यह सब रोशनी गुरु के पास से आ रही है। यदि आपकी दृष्टि इतनी ऊँची चली गई है कि आप मुझे गुरु समझते हो, तो मैं कहता हूँ कि गुरु मैं नहीं, जहाँ से मुझे यह शक्ति प्राप्त हुई है वहाँ जाकर शीश झुकाओ। सात संगत जी, यह माया अनेक रूपों में आकर गुरसिखों को भ्रम में डालती है, पर जो इससे बच जाता है उसकी प्रीति गुरु से निभ जाती है। आज भाई भाग सिंह जी का प्रेम पूर्ण हो गया। जब तक संसार है इनका नाम रहेगा। सात संगत जी, धन निरंकार। 27 नवंबर उन्नीस सौ पचपन, आसा महला पाँच। बुद्धि प्रकाश भई मत पूरी, ताते बिनसी दुर्मत दूरी, ऐसी गुरमत पाई अले, बूढ़त घोर अंधकूप मही निकसियो मेरे भाई रे। महा अगाह अगन का सागरु, गुरु बोहिथु तारे रत्नागरु। दुरत अंध बिखम ई माइया, गुरु पूरे प्रगट मार्ग दिखाइया।
जाप ताप कछ उकत न मोरी, गुरु नानक शरणागति तोरी। आदि ग्रंथ तीन सौ सतहत्तर। सात संगत जी, द निरंकार। आज सारा संसार ही इस रब्बी वाणी का पाठ कर रहा है, परंतु आप महापुरुष इस राज रहस्य को समझते हैं। आप यदि थोड़ा सा ध्यान देंगे तो इस शब्द की भावना की समझ शीघ्र ही आ जाएगी। महापुरुषों का वचन है, बुद्धि प्रकाश भई मति पूरी, ताते बिनसी दुर्मति दूरी। मेरी यह छोटी बुद्धि अज्ञानता के अंधकार में पड़ी हुई थी। सतगुरु सच्चे पातशाह की कृपा से ज्ञान का प्रकाश हुआ तो मेरी द्वैत बुद्धि मुझसे दूर चली गई। सात संगत जी, यह इंसानी आत्मा परमात्मा से दूर नहीं है और ना ही परमात्मा मनुष्य से दूर है। केवल एक अहंग का सूक्ष्म सा पर्दा है जो इसको अपने प्रियतम से मिलने नहीं देता। जिसका यह पर्दा सतगुरु की कृपा से दूर हो जाता है, वह इस तरह कह उठता है कि यह गुरु की शिक्षा कितनी अद्भुत है कि मैं अज्ञानता के सागर में डूबा हुआ था। दातार प्रभु ने मेरा हाथ पकड़कर निकाल लिया है। कितनी हैरानी की बात है कि आज यदि कोई गुरसिख इस तरह की आवाज़ देता है तो उसे संसार अहंकारी कहना आरंभ कर देता है। आठ वर्ष हो गए हैं जब से मैं इस सत्य की आवाज़ को खुले तौर पर संसार में प्रकट कर रहा हूँ। आश्चर्य की बात यह है कि साधारण और घटिया बात क्षण भर में सारे संसार में फैल जाती है, परंतु सत्य बात को संसार ने ध्यान से नहीं सोचा। जैसे परमात्मा एक व्यर्थ सी चीज़ होती है। कुछ स्वार्थी लोग मेरी आवाज़ को मनमत का ऐसा रंग चढ़ाते हैं कि बुद्धि हैरान हो जाती है। नई नई खोजें दिन पर दिन संसार को कुमारक पर डालने के लिए प्रयोग में लाई जाती हैं। आम लोगों को अंधेरा अच्छा नहीं लगता, परंतु चोर डाकू उसे पसंद करते हैं, क्योंकि प्रकाश उनके धंधे की मौत है। संसार जलती हुई अग्नि का महासागर है। मनुष्य इसके साथ ही प्रेम कर रहा है। जिसको सदगुरु की कृपा द्वारा यह दृष्टि मिल जाती है, वह आवाज़ देता है कि इस माया के भयानक समुद्र में से इस पूर्ण सदगुरु ने मुझे निकाल लिया है। संप्रदायों के बाह्य रूप मनुष्य के अपने बनाए हुए हैं। लोग पीर, पैगंबर और अवतारों के चित्र टांग कर अपने मन की संतुष्टि करते हैं। यह कितनी बड़ी भूल है कि श्री गुरु गोबिंद सिंह जी को पचास लाख सिखों का ही गुरु माना जाए, जबकि उनकी शिक्षा सारे संसार के लिए है। जैसे कहा है, मानस की जात सभय एको पहचानबो। जिस श्री गुरु गोबिंद सिंह जी की संगत और सेना में मुसलमानों की भारी गिनती थी, वे केवल पचास लाख सिखों के गुरु कैसे हो सकते हैं? इसी प्रकार श्री गुरु ग्रंथ साहब में हर धर्म और जाति के लोगों की वाणी है, परंतु खेद इस बात का है कि इस ग्रंथ को केवल एक श्रेणी की विशेष धार्मिक पुस्तक मान लिया गया है। यह ईर्ष्या और नफरत के फैलाने वालों, यदि तुम विष को संसार में फैलाना चाहते हो तो अपने कुरूप नामों के साथ फैलाओ। इस नीच कर्म को गुरु व पैगंबरों के साथ क्यों जोड़ते हो, जो इस बैर भाव से बहुत ऊँचे और सारे संसार को अपना मानते थे।
मेरे में जब तक की सूझ नहीं और ना ही करने की शक्ति है। मुझे केवल एक ही सहारा है जो मैं आपकी शरण में आ चुका हूँ। इसीलिए साध संगत जी, आप जी को भी इन व्यर्थ के सहारों को छोड़कर केवल पूर्ण सदगुरु की शरण में आने की आवश्यकता है। सात संगत जी, द निरंकार। 11 दिसंबर 1955 अपने सेवक की आपे राखे, आपे नाम जपावे। जह जह काज किरत सेवक की, तहा तहा उठ ध्यावे। सेवक कौ निकटी होई दिखावे, जो जो कहे ठाकुर पही, सेवक तत्काल होई आवे। तिस सेवक के हऊ बलिहारी, जो अपने प्रभ भावे। तिसकी सोई सुनी मन हरिया, तिस नानक परसण आवे। प्यारी साध संगत जी, ध निरंकार। आप जी ने अभी यह शब्द सुना। इस शब्द की हर पंक्ति ज्ञानवान महापुरुषों के छोटे छोटे बच्चों के हृदयों में भी स्पष्ट हो रही है। हम अपनी ओर ही देखें कि हम कितनी आयु तक इन शब्दों को पढ़ना ही काफ़ी समझते रहे, परंतु असल काम केवल इसे पढ़ना ही नहीं, जीवन में ढालना है। जैसे एक रोगी अपनी हालत डॉक्टर को बताकर दवाई लाता है और आराम आ जाने के बाद अपनी हालत संसार को बताता है, इसी प्रकार सांसारिक जीव भटकने के बाद सतगुरु के चरणों में से नाम की महान दात प्राप्त करके अगर सुख को ग्रहण कर लेता है, तब अपनी बात इस प्रकार वर्णन करता है। अपने सेवक की आपे राखे, आपे नाम जपावे। अपने सेवक की यह प्रभु स्वयं ही रक्षा करता है और ये अपना ज्ञान देकर उसे सुखी बनाता है। साध संगत जी, यह शब्द मेरे जीवन से पूर्ण रूपेण मिलता है। मैं एक साधारण अनपढ़ निर्धन मनुष्य हूँ, पर सतगुरु की कृपा से मुझे यह मान और बड़ाई मिल रही है। सब इस ज्ञान के फलस्वरूप है। यह दातार गुरु सिख को नाम की दात ही नहीं देता, बल्कि उसकी हर कष्ट में सहायता करता है। अभी अभी आपने भाई साहब कृष्णलाल जी कलकत्ते की यात्रा की कहानी सुनी, क्योंकि इनके हृदय में छल कपट नहीं था, कोई पूछताछ कर ही ना सका। साध संगत जी, हमारे जीवन में इस प्रकार की अनेकों घटनाएं घटती हैं। अचानक आई हुई इस प्रकार की कठिनाइयों से यह दाता बचा लेता है, परंतु यह आवश्यक है कि हम जानबूझकर किसी को धोखा ना दें। फिर कभी किसी गुरसिख पर कष्ट नहीं आ सकता। आवश्यकता है केवल सेवक बनने की। ऐसा सेवक जो दातार के आगे प्रार्थना करे, दातार उसकी हर प्रार्थना को पूर्ण कर देता है। बेशक आप आजमाइश और पड़ताल करो, पर निस्वार्थ और निष्काम होकर किसी परोपकार की भावना को हृदय में धारण करके आप देखोगे कि आपकी इच्छा अवश्य ही पूर्ण होगी। आम संसार में और प्रभु भक्तों में इतना ही अंतर होता है कि संसारी लोग किसी मनुष्य की प्रशंसा में पड़े रहते हैं, जबकि प्रभु भक्त प्रभु के ही गुण गाते हैं। प्रदर्शनी देखकर कई सज्जन मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि जर्मन ने कमाल कर दी, फला साइंस की खोज करके इस वैज्ञानिक ने बहुत बढ़िया काम किया। मुझे हँसी आ जाती है कि ये लोग कितने भोले हैं। ऐसी हालत देखकर गुरसिख कहता है कि ये मेरे प्रभु के कर्तव्य लीला है, किसी घट में बैठकर मेरा शहंशाह जो चाहे कर सकता है। भ्रम में पड़े हुए लोग सतगुरु की जिंदगी को करामातों से जोड़ देते हैं। श्री गुरु नानक देव जी सारे संसार के मालिक थे, जिनसे संसार के प्रति मानव ने इस मधुरस को लिया, उन्हें संसार के लोग केवल रीठे को मीठा करने वाला मानते हैं। इनसे उनकी महानता को कम किया जाता है। ऐसे संतों के बारे में तो लिखा है कि आप नारायण कलाधारी जग मही परिवरियो। गुरु नानक देव ही स्वयं निराकार प्रभु थे। अंत में कहते हैं कि इस प्रभु के भक्तों के विषय में सुनकर मुझे प्रसन्नता होती है और मैं ऐसे सेवकों पर बलिहार जाता हूँ जो अपने प्रभु के प्रिय हैं। साध संगत जी, मेरे सम्मुख जीवित प्रमाण है। मैं देख रहा हूँ कई मित्रों ने मेरे से पहले ज्ञान लिया था, कई मेरे समय के साथी हैं, परंतु संत जनों के हृदय में उनके प्रति इतना आकर्षण नहीं। उसके पश्चात ज्ञान लिए हुए भाई साहब निहाल सिंह जी, बाबू महादेव सिंह जी, भाई साहब रामशरण दास जी सेक्रेटरी, डॉक्टर देशराज जी, जहाँ भी संगतों में जाते हैं उनके प्रति श्रद्धा, प्रेम, उत्साह संतों के हृदय में, साध संगत के हृदय में उमड़ पड़ता है। साध संगत जी, ये जो संत जन प्रभु को प्रिय लगते हैं, मेरा भी हृदय उनके चरण स्पर्श करके विभोर हो उठता है। इस वाणी को रचने वाले स्वयं परमात्मा थे और आप भी इसी प्रभु के भक्त हो, इसीलिए आपने इस वाणी को संसार की भांति केवल पढ़ना ही नहीं बल्कि अपने जीवन में इसे उतारना है। साध संगत जी, धन निरंकार। चौदह जनवरी उन्नीस सौ छप्पन। जी होंदे गुरु बही टिकिया, तिसु जन की बड़ियाई बड़ी होई, तिस कौ जगत निबिया सब पैरी, पैसा जसु बरतिया लोई। तिस कौ खंड ब्रह्मंड नमस्कारु करही, तिसके मस्तक हथु धरिया, गुरु पूरे सो पूरा होई। गुरु की बड़ियाई नित चढ़े सवाई, अपड़ को ना सकोई। जनु नानक हरि करते आप बही, टिकिया आपे पैज रखे प्रभु सोई। साध संगत जी, धन निरंकार। ये वचन किसी पूरे गुरुसिख द्वारा कहे गए हैं, जिसको पूर्ण गुरु मिल चुका है। जिस गुरुसिख के सिर पर निराकार प्रभु स्वयं हाथ रख देता है, उसकी शोभा दिन ब दिन बढ़ती जाती है। मुझे इस गद्दी पर बाबा जी, बाबा बूटा सिंह जी ने स्वयं बिठाया है।
तथा मेरे सिर पर हाथ रखा है। मेरी समझ में नहीं आता था कि यह क्या, कैसे और क्यों हुआ। मैंने उनसे कहा कि मेरे अंदर तो कोई लियाकत नहीं, बल्कि और महापुरुष तो बड़े विचारवान हैं, वे भी उपदेश देते हैं और मैं भी देता हूँ। उत्तर मिला कि सब काम निराकार प्रभु स्वयं ही करता है, यह काम अब आपको सौंपा जाता है। मैं फिर भी नहीं समझा तो उन्होंने कहा, देख, हमने दूसरे महापुरुषों के गले में फूलों के हार डाले हैं और आपके गले में कांटों का हार। गुरु का वास्तविक अर्थ होता है गुलाम, दास, जगत का गुलाम, और हमने आपको जगत का गुलाम बनाया है। आज से आप संगत के गुलाम हैं। लोग आपको गुरु या रहबर कहेंगे, परंतु आप जगत के गुलाम दास होंगे। जिस प्रकार मेरे हृदय में सभी के लिए दर्द है, इसी प्रकार गुरसिखों के हृदय में भी सभी के लिए दर्द होता है, और मैं चाहता भी ऐसे ही हूँ। वह कभी किसी को हानि होती ना देख सके और स्वार्थी ना हो। जब जब गुरसिख इस बात को समझ जाता है तो दूसरे के कष्ट को अपना समझता है। उसकी अवस्था ऐसी होती है कि कांटा किसी और को चुभे और दर्द उसे महसूस हो। इस अवस्था में पहुँचे हुए गुरसिख की पूजा शुरू हो जाती है और संगत का ध्यान उसकी ओर आकर्षित हो जाता है। अब भाई संतोख सिंह जी अपनी इच्छा से नहीं बैठे, उन्हें बिठाया गया है। उनके सिर पर गुरु का हाथ है। देखो इनकी कितनी बड़ाई हो रही है। जिसके सिर पर गुरु हाथ रख देता है उसकी महिमा बढ़ जाती है। साध संगत जी, अभी आप देख लो कि वही वचन पूरे हो रहे हैं जो बाबा जी ने कहे थे। यह बात ज्ञान चक्षु रखने वाले ही समझ सकते हैं, अज्ञानता से अंधे नहीं। संसार में दोनों प्रकार के ही व्यक्ति होते हैं। साध संगत, एक समय की बात है, मैं बरनाले गया। स्टेशन पर संत जन नमस्कार कर रहे थे। एक निराकार दातार का इंसान आया। शायद वह ज्ञानवान नहीं था। सिर पर साधारण सी पगड़ी, कमर में कच्छा, कोई निर्धन व्यक्ति लगता था, परंतु उसकी आत्मा पवित्र थी। दूर से देखकर आया और चरणों पर गिर पड़ा। कहने लगा, मैं आपको ढूंढ रहा था, आज आप मिल गए। पहले मैंने समझा कि कोई ज्ञानवान है, परंतु उसकी बातों से लग रहा था कि उसने ज्ञान अभी तक नहीं लिया। फिर मैंने सोचा कि कहीं यह दिखावा तो नहीं कर रहा, परंतु वह व्यक्ति सब कुछ सच्चे दिल से कह रहा था। मैंने उसके सिर पर हाथ रखा और कहा, जो इच्छा हो मांगो। उसने उत्तर दिया कि मेरी इच्छा थी मेरी मुक्ति हो, अब मेरी मुक्ति हो गई और कोई इच्छा बाकी नहीं रही। आप जी के दर्शनों से मेरी गति हो गई, अब मैं और कुछ नहीं चाहता। मेरे पूछने पर कि तेरी गति हो गई, वह बोला, जी ठीक, मेरी गति हो गई। मैंने सोचा कि इसने ज्ञान तो लिया नहीं, पर वचन ज्ञानवान जैसे हैं। निराकार में से उत्तर मिला कि इसने सगुण स्वरूप दर्शन कर लिए हैं, इसलिए ज्ञानी हो गया है। फिर उस व्यक्ति ने कहना शुरू किया, ऐ दुनिया के लोगों, आओ यहाँ आओ, नमस्कार करो और अपनी गति करवा लो।
यहाँ भी इसी तरह का वचन आया है कि जिस पर सतगुरु की कृपा हो जाती है, वह संत बन जाता है। वह खुद नहीं कहता कि मैं संत हूँ, परंतु उसकी आत्मा इतनी महान हो जाती है कि सभी खंड ब्रह्मांड उसे नमस्कार करने लगते हैं। यह सरोवर मामूली सरोवर मत समझो, यहाँ सभी गुरसिख सेवा करते हैं, अर्थात ये ज्ञानियों का अपने हाथ से बनाया हुआ सरोवर है। जो कोई भी इस सरोवर पर आएगा, उसके दुख दूर होंगे। संसार में रोग और मानसिक दुख अधिक हैं। संसार के कष्टों को देखकर निरंकार संत जनों से परिश्रम करवाता है और निरंकार की कृपा से ये ज्ञानी जन परोपकार बस ऐसे कर्म करते हैं। ज्ञानी वह है जो स्वयं अकाल पुरुष का रूप है। यह सरोवर ऐसे संत जनों का बनाया हुआ है जिसके सिर पर पूर्ण गुरु अपना वरदहस्त रख देता है, वह पूर्ण हो जाता है। संसार पूरे का अर्थ उल्टा लगाता है। सांसारिक अर्थों में पूरा हो गया, अर्थात मर गया या जीवित ना रहा। खैर, जो कोई पूरे गुरु का उपदेश एक बार सुन लेता है, वह पूरा हो जाता है, अर्थात उसका अहंकार समाप्त हो जाता है। अपने गुरु की प्रशंसा के विषय में महापुरुषों ने यह बात लिखी हुई है कि गुरु की बड़ाई दिन प्रतिदिन बढ़ती ही रहती है। यदि उसकी बड़ाई घट जाती है तो समझ लो कि वह पूरा गुरु नहीं है। यहाँ दुनिया जैसी बात नहीं कि एक दो साल में ही मशहूरी हो जाए और पीछे कदम, पीछे एकदम कम हो जाएँ। यह गुरमत की चाल धीमे धीमे बढ़ती है, परंतु बढ़ती ही जाती है, कम कभी नहीं होती। गुरु के बाद उसके नाम लेवा भी चले जाते हैं, पर उनकी आवाज़ संसार में रह जाती है, जो पीछे काम करती है। संसार में जब भी अज्ञानता के अंधेरे की अति हो जाती है, तब संत जन प्रकट होते हैं, जो फिर ज्ञान को संसार में फैलाते हैं और लोग कहते हैं कि संत आए और चले गए, परंतु वह उनका भ्रम है, क्योंकि कहा है, जन्म मरण दुहु मही नाही, जन पर उपकारी आए, जीव दानु दे भक्ति लाइन, हरि शिव लैन मिलाए। यहाँ पर मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि गुरु और शिष्य में कोई अंतर नहीं होता। गुरु करतार परमात्मा अकाल पुरुष निरंकार आप ही व्यापक है। इस सर्वव्यापक निराकार ने गुरु रूप में अपने आप को इस प्रचार के अपने काम में लगाया है और स्वयं ही अपनी लाज रखता है। एक ओर बड़े धनी मानी लोग हैं, दूसरी ओर बड़े निर्धन, जिनके पास कोई पदार्थ नहीं, कोई शक्ति नहीं। यदि हमारे पास धन और शक्ति होती तो हम इस निर्जन वन में क्यों बैठते? सब निरंकार का खेल है। यहाँ इसने राजधानी कायम करनी है। यह सच्चा राज्य है। यह जंगल हमें निरंकार ने दिया है। इस स्थान को कोई पसंद नहीं करता था। निरंकार ने यहाँ पर मंगल लगा दिया है। पिछले वर्ष समागम में इतनी रौनक नहीं थी। आज हजारों लोग इस संगत में बैठे हैं और आगामी वर्ष में आशा है कि इससे भी अधिक संगत होगी। साध संगत जी, धन निरंकार। पाँच फरवरी उन्नीस सौ छप्पन।
सुन सखिए मिल उदुम करेहा, मनाई लह हरि कत्ते, मानु त्याग करि भगत ठगौरी, मोह साधु मत्ते। सखी बस आइया फिर छोड़ी न जाई, इह रीति भली भगवंते। नानक जरा मरण भय नरक निवारे, पुनीत करे तिस जनते। सात संगत जी, धन निरंकार। साध संगत जी, यहाँ पर कहा गया है कि ये मेरी सखियों, सभी मिलकर उद्यम करो और हम अपने पति को प्रसन्न कर लें। वास्तव में यह निराकार स्वामी है और आत्मा इसकी पत्नी। आत्मा रूपी पत्नी ने निराकार प्रभु परमेश्वर पति को प्रसन्न करना है। जैसे एक पत्नी पति को प्रसन्न करने के उपाय करती है, वैसे ही आत्मा ने भी करना है। भक्तजन भी पति परमेश्वर की भक्ति करते हैं और सांसारिक स्त्री अपने पति को रिझाती है। जिस स्त्री का पति उस पर प्रसन्न होता है, वह सुहागन पतिव्रता कहलाती है और उसी के गुण गाती है। परंतु जो पति के साथ नहीं रहती, उसकी बातें सारहीन होती हैं। संसार के लोग भी पति परमेश्वर को बिना जाने ही उसकी बातें करते हैं, जो अंदर से खोखली होती है। यह भक्तजन की आवाज़ है, जिसमें वे कहते हैं, आओ सहेलियों, भक्तजनों, अपने कंत को मनाने का उद्यम करें। साध संगत जी, यही बात यहाँ पर कही गई है कि हम अपने पति परमेश्वर को मना लें, प्रसन्न कर लें। जब वह मान गया तब कहा है, सखी बस आई या फिर छोड़ी ना जाई, यह रीति भली भगवंते। एक बार यदि पति परमेश्वर बस में आ जाए तो फिर कभी नहीं छोड़ता। साध संगत जी, आप ही अपने अंदर झांक कर देखो कि यह प्रभु आपको नहीं छोड़ सकता है। क्या इससे बचकर आप कहीं जा सकते हैं? यह आपको नहीं छोड़ सकता और ना आप इसको भूल सकते हैं। महापुरुषों ने ढंग बताया है कि आप किस प्रकार अपने पति निरंकार को मना सकते हैं। इन महापुरुषों ने अपने पति परमेश्वर को बस में कर लिया है, आप भी इसको पालो। मान अपमान का त्याग करके नम्रता और प्रेम से ही यह बस में आ जाता है। संसार हर बात की आलोचना करता है। यदि हम एक दूसरे के चरणों पर नमस्कार करते हैं तो यह लोग कहते हैं कि ये पुरुष स्त्रियों को नमस्कार करते हैं। यदि हम चरणामृत लेते हैं तो आलोचना होती है कि हम पाँव धुला पानी पीते हैं। यदि ब्रह्मज्ञानी हंसते हैं तो ये कहते हैं कि ये तो कोई भक्त है जो हंस खेल रहे हैं। वास्तविकता यह है कि ब्रह्मज्ञानी के हर कर्म को आलोचनात्मक दृष्टि से देखा जाता है। इसीलिए तो कहा है, भक्ता ते सैसारियाँ कदे न आइया जोड़ी, उनका मार्ग और है, इनका मार्ग और। भाव यह कि मायाग्रस्त और भक्तजनों में मेल नहीं हो सकता, जैसे कि दुहागन व सुहागन का कोई मेल नहीं। सुहागन स्त्री हर समय अपने पति की ही बातें करती है, परंतु पति विहीना को इन बातों की क्या सार।
इसी प्रकार संसारी और ईश्वरीय लोगों का मेल नहीं। प्रहलाद भक्त हिरण्यकश्यप का बेटा था, परंतु पिता पुत्र का कभी मेल ना हुआ। कुछ लोगों का कथन है कि हमारे भीतर प्रभु है, वह भ्रम में पड़े हुए हैं। परमात्मा इतनी छोटी वस्तु नहीं कि वह किसी के अंदर सीमित हो जाए। भक्त कहते हैं कि मैं तो कुछ भी नहीं, दूसरों को उच्च पदवी देते हैं और रवि जनों को प्रभु का ही रूप मानते हैं। ईश्वरीय जनों और ईश्वर में कोई अंतर नहीं समझते। भक्तजन अपने आप को मिटा देते हैं और संत जनों के समक्ष नम्रता पूर्वक आते हैं। साध संगत, यहाँ भी यही आवाज़ आई है जो कि भक्तों की आवाज़ है। कहा गया है कि अभिमान छोड़कर भक्ति करो। जिस भक्त ने भक्ति नौकरी की है, वह आवाज़ दे रहा है कि मैंने तो मान छोड़ दिया है। जिस दिन से पूर्ण सदगुरु की आज्ञा का पालन किया है, उसके वचन को माना है, उसी दिन से इन वचनों ने मेरे मन को आकर्षित कर लिया है और मुझे परमात्मा मिल गया है। महापुरुषों ने अपने वचन में दोहराया कि यदि पति निराकार बस में आ जाए तो फिर यह छोड़ता नहीं है। संसार के लोग चाहे कुछ भी कहें, ना यह मुझे छोड़ सकता है, ना मैं ही इसे छोड़ सकता हूँ। संसार के लोग सदैव भक्तों से द्वेष करते हैं और ऐसे भक्तों के सिर धड़ से अलग कर दिए, गरम तवों पर बिठाया गया और कई प्रकार के कष्ट दिए गए, परंतु निरंकार से उन्हें अलग ना कर सके। संसार के लोग चाहे हमारा कितना अपमान करें, परंतु निरंकार से हमें अलग नहीं कर सकते। आजकल भी संसार के लोग कहते हैं कि बाबा अवतार सिंह के पास मत जाया करो। विशेषकर स्त्रियों पर अधिक रुकावट है। उनके पति कहते हैं कि हमारी इज्जत का सवाल है, परंतु जिसकी लगन लग गई है उसे कौन हटा सकता है। अपमान सहकर भी संगत नहीं छोड़ती। क्या मीरा ने भगवान को छोड़ दिया था? उसे विष पिलाया गया, कई प्रकार के कष्ट दिए गए, परंतु उसने भगवान को नहीं छोड़ा। साध संगत, यह इन लोगों का दोष नहीं है, सदैव काल से ऐसा होता ही रहा है, परंतु यह प्रीत कभी ना छूटी। हमने इस निरंकार के साथ प्रीत जोड़ी है और इसके सिवा जोड़ें भी किसके साथ। साची प्रीत हम तुम शिव जोरी, तुम शिव जोरी अवर संग तोरी, अथवा माधवे तुम ना तोरहु तौ हम नहीं तोरई, तुम शिव तोरी कवन शिव जोरही। कोई कहता है कि व्रत रखो, कोई पाठ पूजा का आदेश देता है, परंतु पूर्ण ब्रह्मज्ञानी का कथन है आपके ये सभी कर्म समाप्त हो गए हैं। जो मैं चाहता हूँ वह मुझे मिल गया है। अब मैं कर्म धर्म के चक्रों में क्यों पड़ूं, क्योंकि मैंने तो अब निराकार प्रभु परमात्मा से प्रीत जोड़ ली है। जिन आत्माओं ने निरंकार पति को प्रसन्न कर लिया, प्रभु उनके जन्म मरण के भय को समाप्त कर देता है, उन्हें कष्ट नहीं होने देता। संसार में वृद्ध लोगों की हालत बहुत बुरी होती है। अपने प्रिय संबंधी भी उन्हें बहुत बुरी दृष्टि से देखते हैं और कहते हैं बूढ़ा मरता भी नहीं।
अब उनके दिल की अवस्था का अनुमान लगाओ। सचमुच बुढ़ापा बहुत बड़ा कष्ट है। वृद्ध व्यक्ति यौना अवस्था की बातों को भूल नहीं पाता और घर वालों को दुखी करता है। वे भी तंग आ जाते हैं, यह संसार की हालत है। परंतु हरिजन जिन्होंने प्रभु को जान लिया है, उनके जन्म मरण व बुढ़ापे के रोग समाप्त हो जाते हैं, क्योंकि हर अवस्था में प्रभु का स्मरण करते हैं, किसी को कटु वचन नहीं कहते, इसीलिए परिवार के लोग प्रसन्नतापूर्वक उनकी सेवा करते हैं। जो अपने गुरु की शरण में आकर अपने प्रीतम को जान लें, उसके सब रोग मिट जाते हैं, वह पवित्र हो जाता है, संसार में उसे सुख प्राप्त होता है। इसलिए कहा गया है कि इस प्रीतम को जिसे आप निराकार प्रभु परमेश्वर आदि संज्ञा देते हैं, यह हमारे अंग संग है। यदि हम इसे प्रसन्न कर लें तो हम सुखी हो जाएंगे। सात संगत जी, धन निरंकार।